यदि आपको मोटा पैसा बनाना है तो आपको सही समय पर स्टॉक खरीदना पड़ेगा। आज हम बात करेंगे कि oil india Limited. दोस्तों आपको मालूम है कि काश ये जो स्टॉक का प्राइस है अभी एक से दो साल पहले बहुत कम प्राइस पर था और वो अभी बढ़ के छः से सात सौ रुपया हो गया है, ठीक, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। लेकिन मन में आता है कि काश अगर कुछ महीना पहले, जैसे कि यहाँ पास लगभग लगभग 2024 का 23 अगस्त में 600 था इसका प्राइस, और दोस्तों यहाँ पास देख सकते हैं कि लगभग लगभग यहाँ पास चौदह अगस्त को यहाँ पास छः सौ अंठावन रुपया। तो इस तरह से इसका जैसे कि और हम यदि कुछ पहले अगर हम जाते हैं छः महीने के अगर हम चार्ट देखते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं कि बहुत ही शानदार इस तरह से चार सौ पैंतालीस रुपया था दो हज़ार चौबीस का मई महीना में, ठीक। और हम नीचे आते हैं, ज़्यादा दिन नहीं, मात्र बीस मई बीस मार्च को दो हज़ार चौबीस को तीन सौ छिहत्तर रुपये। चार पाँच महीना पहले यदि हम इसको अगर हम परचेस करते तो हम तीन सौ से तीन सौ के आसपास में इसको हम इसको हमको प्राइस मिला रहा था और अभी हम हमको सात सौ या साढ़े सात सौ के प्राइस में हम इसको बेच सकते थे। तो दोस्तों यह पछतावा आपको अब नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों आपको मैं दिखा देता हूँ इसका एक महीने का चार्ट में। तो इसका दोस्तों जो प्राइस था अभी रिसेंटली अभी इसका प्राइस गया था ये आठ, यहाँ पर देख सकते हैं कि सात सौ इकचालीस रुपये के आसपास, यानी कि साढ़े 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 सात सौ के आसपास इसका प्राइस टच किया था। और दोस्तों वहाँ से अभी काफ़ी ज़बरदस्त तरह से गिरावट देखने को मिला है, ठीक है, क्योंकि प्राइस यहाँ पर फिर से डाउन होते होते दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि आज है छः सितंबर और मैं आपको दोस्तों यहाँ पर छः सितंबर का दिखा देता हूँ। देखिए छः सितंबर का छः सौ तीस रुपये से भी नीचे अभी इसका प्राइस साढ़े सात सौ से छः सौ तीस रुपये इसका नीचे भी आ चुका है। तो ये लेने का एक सही समय है, लेकिन दोस्तों अभी इसको खरीदना नहीं है, ठीक है, क्योंकि इसका कुछ हम फंडामेंटल देख लेते हैं, उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा कि oil india इसको हम लेके हम अच्छा पैसा बना सकते हैं या नहीं। तो चलिए आगे और इसका जानकारी लेते हैं। तो आपको बता दें दोस्तों कि कल पाँच सितंबर को लगभग लगभग चार से साढ़े चार परसेंट की गिरावट फिर से देखने को मिला था और आज छः सितंबर को चार से लगभग साढ़े चार परसेंट की गिरावट फिर से देखने को मिला है। यानी कि दोस्तों दो दिन में लगभग आठ से दस परसेंट की गिरावट oil india में देखने को मिला है। और ऐसी दोस्तों गिरावट के समय ही सही समय होता है आपको शेयर परचेस करने का, क्योंकि दोस्तों आप पहले कहीं ना कहीं छः महीने पहले आप चूक गए थे लेने के लिए और अभी रेट बढ़ गया, तो दोस्तों वही छः महीना पीछे फिर चले गए हैं इसका प्राइस। तो अभी भी दोस्तों मौका है, लेकिन देखते हैं इसका फंडामेंटल को कि किस तरह से है। इनका दोस्तों अगर हम मार्केट प्राइस मार्केट कैप की अगर बात करें, यहाँ पर देख सकते हैं तो एक लाख दो हज़ार एक सौ दस करोड़ की मार्केट कैप है और इनका दोस्तों करेंट प्राइस आप देख सकते हैं छः सौ अट्ठाईस, ठीक है, छः सौ अट्ठाईस। और अभी दोस्तों मात्र तीन से चार दिन पहले का, ठीक है, अभी इसी महीने के भी स्टार्टिंग में लगभग सात से साढ़े सात सौ रुपये का इसका प्राइस था और मात्र चार से पाँच दिन के अंदर में साढ़े सात सौ से दोस्तों छः सौ अट्ठाईस रुपये में अभी आकर रुका है। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं प्राइस बहुत ही डाउन जा रहा है, लेकिन दोस्तों आपको परचेस अभी भी नहीं करना है, अभी रुकिए क्योंकि आगे मैं और डिस्कस कर रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पास अभी जैसे कि इसका बावन वीक अगर लो और हाई का देखें तो आज से लगभग बावन वीक पहले इसका प्राइस एक सौ अस्सी रुपये था मात्र, ठीक है, कितना, एक सौ अस्सी रुपये, यानी कि आज से लगभग बावन हफ्ता पहले जो व्यक्ति इसका शेयर खरीदा होगा तो वो एक सौ अस्सी रुपये के भाव में खरीदा है। और अभी दोस्तों बावन वीक अभी जो रिसेंट में अभी कुछ एक हफ्ता पहले इसका प्राइस गया था सात सौ अंठावन, अड़सठ रुपये, ठीक है, तो ये बावन वीक हाई है। तो आगे हम बात करते हैं इसका स्टॉक पी। तो दोस्तों इसका स्टॉक पी है तेरह पर तेरह और इसका जो यहाँ पास करेंट प्राइस हम जैसे कि अभी हम देखे थे यहाँ पास ऊपर में, ठीक है, तो इस तरह से छः सौ अट्ठाईस। इसका अगर हम इंडस्ट्री पी देखें तो वो उन्नीस है और स्टॉक पी तेरह, यानी कि हम कह सकते हैं कि अभी भी एक कम प्राइस में आपको मिल रहा है। लेकिन दोस्तों इसका हम बुक वैल्यू अगर हम देखते हैं यहाँ पास बुक वैल्यू, तो इसका बुक वैल्यू जो है दो दो सौ संतानवे दिखा रहा है, यानी कि इंडस्ट्री पी से इसको अगर कंपेयर करते हैं, यानी कि इसका जो बुक वैल्यू है और करेंट प्राइस है, ठीक है, इसको हम कवर करते हैं, ठीक है, तो करेंट प्राइस और बुक वैल्यू को देखेंगे तो इसके हिसाब से भी महंगा लग सकता है। लेकिन आप इंडस्ट्री पी से अगर इसका स्टॉक पी देखते हैं तो आपको सस्ता लग सकते हैं। दोस्तों इसका जो फेस वैल्यू क्या कहते हैं, इसका फेस वैल्यू हम देख सकते हैं कि दस, यानी कि बहुत अच्छा माना जाएगा, ठीक है, दस है। दोस्तों अगर हम बात करते हैं कि oil india Limited में इसमें कर्ज कितना है, तो दोस्तों इसमें जो कर्ज है यहाँ पर चौबीस हज़ार चालीस करोड़, ठीक है, सी आर में दिया है, मतलब कि चौबीस हज़ार चालीस करोड़ का इसका कर्ज है। लेकिन अच्छी बात यह है कि इस कंपनी में लगभग सैंतालीस हज़ार दो सौ पचपन रुपया इसके पास पैसा पड़ा हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों ये भी बहुत बड़ी बात है, यानी कि जितना उसका कर्ज है उससे ज़्यादा, ठीक है, या उससे लगभग दोगुना उसके पास पैसा भी रिसेंट में है। तो देखते हैं कि अभी लगभग छः महीने के आसपास में, यानी पिछले छः महीने में जो इन्वेस्टर को कितना रिटर्न दिए हैं, तो बस लिखा है रिटर्न ओवर सिक्स मंथ, यानी कि पचपन दशमलव नौ परसेंट का यहाँ पास रिटर्न दिया है पिछले छः महीने में। और पिछले तीन महीने का अगर हम रिकॉर्ड देखें तो यहाँ पास उनसठ दशमलव सात परसेंट का रिटर्न दिया है, यानी कि काफ़ी अच्छा तगड़ा रिटर्न oil india Limited ने दी है। तो अभी भी दोस्तों आ, मौका अभी आपके पास नहीं था, लेकिन अभी इस चार्ट के अनुसार यदि हम बात करें तो यहाँ पास एक महीने का और छः महीने का इस तरह से देखते हैं, ठीक है, ये छः महीने का चार्ट है, तो काफ़ी समय से यानी कि इस तरह से हल्का हल्का बढ़ते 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 आया था और यहाँ से एक जंप लगाया था, उसके बाद फिर से डाउन गया, फिर से जंप, फिर से डाउन, फिर से जंप, इस तरह से एक लंबा छलांग लगा के अभी रिसेंट में, ठीक है, अभी पाँच सितंबर और छः सितंबर को लंबा यहाँ पर डाउन लगाया है। तो दोस्तों हो सके तो कल और डाउन लगा सकते हैं, इसलिए यहाँ पर आप थोड़े से रुक जाइए और कल का इंतजार कीजिए। उसके बाद आपको लगता है कि कल अगर यहाँ से अगर बढ़ता हुआ अगर आपको ग्रीन दिखे कैंडल, ठीक है, तो आपका यहाँ पर शेयर खरीदने के लिए एक सिग्नल आपको मिल सकता है। लेकिन कल अगर और डाउन गया तो आप और इसका वेट कर सकते हैं।
तो दोस्तों आपको मैं सारा इसका डाटा दिखा दिया, इसका चार्ट दिखा दिया, तो आपको इसको परचेस करना है कि नहीं दोस्तों, इसका फंडामेंटल, इसका चार्ट के हिसाब से आप खुद डिसाइड कीजिए कि यह शेयर हमको लेना है या नहीं। लेकिन इतना है दोस्तों कि यह शेयर और बढ़ेगा। जिस तरीके से इसका स्केल आप देख सकते हैं कि जिस तरह से हाई गया, डाउन गया, फिर हाई, फिर डाउन, फिर हाई, फिर डाउन, फिर हाई, अब इस लंबा डाउन तो दोस्तों हो सकता है लंबा छलांग भी लगा सकते हैं। लेकिन दोस्तों कुछ कहा जा नहीं सकता, क्योंकि जैसे कि दोस्तों यहाँ पर काफ़ी लोगों का एक्सपर्ट का कहना था कि जैसे कि हाई गया था, डाउन गया था, हाई गया था, उसके बाद यहाँ पर डाउन ये लगभग पाँच सितंबर को यहाँ तक आया था, ठीक है। उसके बाद जस्ट ये ऊपर जाने के लिए ऊपर जाएगा ऐसा बता रहा था, लेकिन दोस्तों आज छः सितंबर को जस्ट उल्टा हुआ, ये डाउन जाने के बाद ये फिर और डाउन आ गया। तो दोस्तों कल ये नहीं कह सकते कि ये ऊपर जाएगा, हो सकता है नीचे भी आ सकता है लेकिन ऊपर भी आ सकता है। लेकिन आपको लगेगा कि अगर ऊपर जाने का सिग्नल आपको मिलेगा तो आप यहाँ पास परचेस कर सकते हैं, बाकी डिसीजन आपका रहेगा। तो दोस्तों ये रहा oil india. अभी चार्ट की अगर मुताबिक अगर हम बात करें तो अभी एक अच्छा अवसर आपको मिलने का यहाँ पास अवसर मिलने वाला है, ठीक है। इस तरह से डाउन जाता है तो मैं ये कह सकता हूँ कि यदि पाँच सौ रुपया का यहाँ पास शेयर का आंकड़ा अगर टच किया, डाउन गया, तो वहाँ पास आप एक परचेस कर सकते हैं, ऐसा मतलब मेरा मानना है। तो दोस्तों बाकी आपको परचेस करना है कि नहीं आपके आपके ऊपर डिपेंड करता है। दोस्तों जो भी मैं चार्ट था, जो भी जानकारी था मैं आपको बता दिया। तो दोस्तों बाकी जो भी फैसला लेना है अपने विवेक और सोच के ऊपर ले। दोस्तों मेरे बताए गए बातों के ऊपर आप जाके आ, किसी भी शेयर को बाया सेल ना करें। दोस्तों मैं जो जानकारी है इंटरनेट के आधार पर आपको देने की कोशिश किया। दोस्तों बाकी जानकारी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।